हालो एवरिवन आज के जो मेरा सेशन है वो इस्पेशली 24 और 25 के उन इस्टुएंट के लिए जो सेल्फ स्टेडी के थ्रू निमसेट या CUT या DU जैसे एक्जाम को क्रैक करना चाहते हैं मैं आप सब को एक बात बोलूँगा यह कंप्लीटली सेल्फ सेडी सेशन है कि आपको क के थ्रू आप सेल्फ स्टेडी करते हुए भी कैसे अपने टार्गेट को पूरा कर सकते हैं वो सारी बाते में करूँगा तो सबसे पहले बात आती है कि प्रिपरेशन कब से स्टार्ट करनी चाहिए यह पहला कोश्चन मुझसे हमेशा पूछा जाता है जो बच्चे फार्स यह आप इमानदारी से देखें तो आई टी में सबसे ज़्यादा 12th appearing student select होते हैं बट हम कभी यह देखें कि वह 12th appearing student ने पढ़ा ही कब से चालू की तो आप देखेंगे most of the student वो है जो 8 9th या 10th से स्टार्ट कर चुके हैं जो बच्चे 11th या especially 12th में जाके स्टार्ट करते है उनके selection के chances ratio बहुत कम हो जाते हैं अगर आप सोचते हो कि आप निमसेट जासा exam crack कर सको क्योंकि आज NIT में ना केवल placement अच्छे हैं अच्छा atmosphere है एक अच्छा exposure मिलता है तो अगर आप सोचते हैं कि निमसेट आप पहले attempt में crack कर सकें तो और यह सोचें कि मैं final year के last semester में करू आपने अगर मन मना लिया है कि मुझे qualify करना है तो सबसे पहला rule है कि जिस दिन आपने सोच लिया कि मुझे अब निमसेट crack करना है आपका exam या 24 है या 25 है doesn't matter आप preparation start तुरंद करें obviously 24 वाले बच्चों को थोड़ा सा जादा time देना है 25 बलों को कम क्योंकि अगर मैं 25 के साफ स से देखूं तो लगवग 28 से 30 मन्त हैं पर 24 के साफ से देखूं तो आप लगवग 18 से 20 मन्त का ही टाइम बचा यानि अब बहुत टाइम नहीं है तो आप लोगों को अगर आपने अभी तक action नहीं लिया in fact पहले भी मैंने बताया हुआ है तो कई बच्चे impetus गुरु कुल के 24 के लिए पर जो नए बच्चे हैं उनको मैं बताना चाहूंगा कि अभी राइट टाइम है कि आप preparation start करें क्योंकि अभी अभी आपके semester खतम हुए होंगे अब बात आती है कि कि किसी भी exam को crack करने के लिए सबसे पहले क्या important चीज़े हैं तो सबसे पहली और basic चीज है कि paper के पुराने paper पुराने सालों के results कैसे हैं कितने marks पर क्या-क्या colleges मिलते हैं तो उसके लिए सबसे पहला काम ये करना होगा अगर आप बिल्कुल 0 पे हैं तो भी तो हम बात करते हैं सबसे पहले especially NIMSET अगर आप NIMSET की त्यारी कर रहे हैं तो आप MCE के लगबग हर exam की त्य जैसे IIT मेंस के तुरू NIT मिलती है B.Tech के लिए same thing कि NIMSET के तुरू आपको master के लिए MCE के लिए आप जा सकते हैं अब बात आती है कि NIMSET का paper कैसे होता है कब होता है और हमें कैसे पढ़ना सबसे पहली बात कि NIMSET का जो exam है वो अक्सर मई के मन्त में होता है due to COVID अभी important चीज है वो है mass का बहुत बड़ा part mass और mass related branches होती है logical reasoning या quantity aptitude basic of computer fundamental और very elementary English का portion इसमें आता है तो आप exam की preparation करें उसके पहले हर एक बच्चे का ये question होता था सर की हमें ये पता नहीं चलता कि हम जब start कर रहे हैं तो कहा हैं तो हम लोगों ने एक तो सबसची चीज है कि एक assessment test test series launch की है और उस assessment test series के तुरू आप सब impetus group से जुड़के पहले पुराने निमसेट के paper या मैंने DU के paper या CUT के paper वहां रखे हुए आप कम से कम last year के 2-3 paper दें और mock paper भी है जिससे आपको ये पता चले कि आप पढ़ाई जब कर रहे हैं तो आप किसना कहां पर stand कर रहे हो सकता आप 0 पर no problem हो सकता 10 scale पर हो सकता 20 scale पर हो सकता 30 तो सबसे पहले assessment test के थुरू आप ये जबू करिएगा उससे आपको बहुत help मिलेगी अब बात आती कि क्या करना है क्योंकि होता यह कि जिनका 11-12 मैस होता है उनका भी duration मैस से test कम हो जाता है और जिनका 11-12 मैस नहीं होता उनक इसको भी मैस में problem आती है तो मैस कैसे strong की जाए तो मैस को strong करने का तरीका यह है कि पहले 15 दिन जैसे अभी हम लोग 16th of Gen से एक new batch start कर रहे है 24th और 25th के लिए आप भी उसी तरीके से उसी pattern को follow करो मैं हर मन्त के starting में first week में आपको master plan देता हूं कि इस मन्त क्या पढ़ना है अले से नंटिल मैं हमेशा बोलता हूं कि अगर self study में discipline नहीं आ रहा हो commitment नहीं आ पार रहा हो तो time waste करने की जगे आप online या classroom join कर लें जिससे की regulatory बनी रहे है एक discipline बना रहे हैं नहीं तो क्या होता है कि हम कई बार इतनी late decision लेते हैं कि फिर exam को qualify करने के लिए हमारे पास time कम हो होता है तो अगर आप self discipline है four to six hour regular पढ़ सकते हैं no need और अगर आपके साथ discipline maintain नहीं हो रहा है दो दिन पढ़ते हैं दो दिन नहीं पढ़ते हैं तो मैं कहूंगा आप 16 से जो batch है वो join कर सकते हैं और अगर आप self study कर रहे हैं तो एक काम जगू करना आपको कि आप बात साथ में test series join कर लेंगे तो और advantage होगा क्योंकि आपको test series के तुरू ये भी पता चलता रहेगा क्योंकि हम लोग new test series करना है कि weekly क्या पढ़ना है और उसका week में test होगा और उसका next Monday Tuesday में live analysis होगा और फिर अगले week क्या test होगा और complete study material भी होगा तो एक pattern हो जाएगा तो test series self study वालों के लिए बहुत helpful है ये गलती मत करिएगा कि test series आप बाद में करें कि पहले से लेबस करने ये गलती मत करिएगा तो आप बात करते हैं सबसे पहले क्या करना है जैसे 16 से लेके 30 जन्वरी तक 16 to 13 जन्वरी तक आपको elementary mathematics पढ़ना चाहिए यानि आप 9th और 10th क या तो NCRT की book या RD Sharma की book लीजिए और उससे set का basic quadratic equation, progression, elementary technology ये 15 दिन आपको करना चाहिए बहुत अच्छे से LCM, SCF, properties of numbers, properties of prime numbers पहले ये करिए देखिए जब हमें बहुत आगे लंबा jump मानना होना तो पीछे भी जाना पड़ता है तो ये काम आपका पहले 15 दिन में होना चा कर लेंगे, math बहुत वीक है तो आपको हो सकता है इसमें one month लग जाए बट one month नहीं रुकना है उसके बाद, फिर आपको 11th की math की book उठानी है और उससे math का पूरा syllabus cover करना है, start पहला topic करिएगा quadratic equation, quadratic equation के बाद आप लोग पढ़िएगा progression, progression के बाद ये दो topic आपको करना है और 15-15 दिन का समय देना है, actual में एक और benefit होता है कि अगर हम समय पर पढ़ाई start करते हैं तो हमें एक sufficient time मिलता है कि हम अपने syllabus को cover कर पाएं, तो आपको पहले पूरी 11th और 12th की algebra खतम करना है, progression के बाद आप करिएगा binomial theorem, binomial theorem के बाद आप करिएगा determinant, determinant के बाद आपको करना है matrices matrices, matrices के बाद आपको करना है, set theory, set theory के बाद करना है, permutation, combination, और उसके बाद आप करेंगे probability, ये पहला आपको दो मनत का target है, मैं हर मनत आँगा तो एक idea दिया, फिर भी एक idea देता हो कि कि किस order को आपको follow करना चाहिए, तो पहले आप लोगों को algebra finish करना चाहिए, algebra के बाद फिर calculus के बाद 2D, यानि two dimension coordinate geometry cover करना चाहिए, उसके बाद vector और miscellaneous, ये एक roughly idea दिया पर अभी मैं आपको इस मनत के बारे में बोलूँगा, especially अगले 20 दिन जो हमारे पास बचे हैं, 15-20 दिन, उसमें मैं आपको बोलूँगा, आप elementary mathematics करिए, और हर बच्चा, अगर आपकी match properties of number, properties of prime number, SCF, LCM, ये जओ करिएगा, अब जब आप ये cover कर लेंगे, तो जैसे आप मानलो test series से जोड़े हैं, तो जिस order में मैं आपको बता रहा हूँ, पढ़ने का तरीका, उसी order में classroom भी program चलता है, online भी चलता है, और उसी order में weekly test होते हैं, उसी order में steady material भी मिलता है, तो आ अच्छा क्या होता है, जब हम ये सोचते हैं, कि हम बहुत बाद में पढ़ना चालू, मतलब हम पहले पूरा syllabus करें, फिर test series देंगे, तो ऐसे में क्या होता, improvement का time नहीं होता, एक तो ये चीज हो गई, दूसरा, जब भी आप जो test दें, उसका अच्छे से analyze करें, book के question cover करें अब आपका question जबूर होगा, कि sir, books कौन कौन सी follow करें, तो मैं आपको बोलूँगा कि books के लिए, NCRT की books अच्छी है, तो आप NCRT की books लीजिए, 11th और 12th की RD Sharma की subjective book लीजिए, और अगर आपको subjective book, और अगर आपको objective की practice के लिए लेना है, तो errorless objective ले सकते हैं, RD Sharma की objective अच् क्या है, जैसे हम देखें, कई बच्चे क्या करते हैं, ये mistake करते हैं, वो सोचते है, IIT और NIMSET का syllabus सेम होता है, पर level में और question के approach में अंतर होता है, JEE का exam 3 घंटे का होता है, 25, 25, 25 questions आते हैं, यानि 75 question के लिए 3R, और अगर हम देखें, तो math के लिए लगवग 90 minute तक आप कर स में solve करना होता है, तो यहाँ पर time कम होता है, तो यहाँ पर tricky questions, logical questions वो होते हैं, JEE में questions का timing ज्यादा होता है, तो यह difference होता है, तो इसलिए मैं आपको बोलूँगा कि RD Sharma objective is good book, आप चाहें तो कर सकते हैं, पर अगर आप कोई भी book लेते हैं, तो मैं एक चीज़ बोलूँग यह जवी नहीं है कि book पांच guide solve करें, पर जो भी guide करें, उसको कोशिश करिए five time करें, तो errorless objective अच्छी है, और या फिर आप RD Sharma की objective भी ले सकते हैं, कुछ बच्चे सिंगेज या हरिहन्त भी follow करते हैं, तो यह books के नाम है, यह तो हुआ math का, अब बात आती है reasoning, reasoning कब से पढ सकते हैं, और इसके लिए आप RS Agrawal की logical reasoning and quantity aptitude की जो book आती है, वो आप चाहें, तो ले सकते हैं, अब computer fundamental की अख से अभी कोई effort नहीं डालने, वो समय आने पर आपको डालना है, तो आप लोगों को elementary math पे पहले काम करना है, फिर 11th की पूरी algebra पे काम करना है, क्योंकि algebra strong होने से आप आगे के topics को अच्छे से काम कर पाते हैं, क्योंकि tools की तरह काम करते हैं, फिर algebra के बाद, इस तरह से आपको चलना है, every month मैं आपको बताता चलूँगा, पर मैं अगर आपसे बोलूँगा, अगर आपने 24-25 NIMSET को target किया है, तो wait मत करिए, ऐसा बिलकुल मत करिए, कि exam हो एक बात बताओ, एक 11-12 का बच्चा, NEET, JE या CLAT, इन सब की तयारी 10 से करने लगता, आप तो उससे निकल चुके हो, आपको ऐसा नहीं लगा कि आप बहुत लेट हो रहे हो, बोले से लगा था पर सोचा ऐसा, ये गलती मत करिए, college के लिए बहुत ज़्यादा time नहीं देना पड़ता और अगर अभी से आप पढ़ेंगे तो आपका college management और निमसेट preparation management बनी रहेगी, 4 घंटे उसको देजिए, 4 घंटे इसको देजिए, sufficient है, तो आप सही समय पे सही action लीजिए, क्योंकि मेरा ये मानना है, कि right action in right time equal to positive result, यानि लोग action तो लेते हैं, पर वो कई बार इ अच्छे result नहीं मिल पाते, तो मैं आपको बोलूँगा, आप try करिए, once again, all the best, thank you.